हेलो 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 हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होगा और asl के साथ आपकी पढ़ाई एकदम शानदार चल रही होगी। तो सभी बच्चों का आज की इस कक्षा में हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। कैसे हैं आप? आपके हालचाल कैसे हैं? आपकी तबीयत कैसी है? सब कुछ परफेक्ट है बेटा? किसी प्रकार की कोई समस्या तो नहीं है? पढ़ाई आपकी बढ़िया चल रही है ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ मैं, है ना? और मेरी आवाज़ वगैरह सब परफेक्ट आ रही है क्या? बस एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में इस बात का आइडिया दे दो ताकि हम अपनी क्लास को शानदार तरीके से शुरू कर सकें। दोस्तों, Solid State नाम का चैप्टर पढ़ रहे हैं हम। अभी एक्चुअल में क्या है ना, दो प्रकार से Batch चल रहा है। अभी जिन बच्चों के बोर्ड में ओल्ड ncert है, ओल्ड ncert वाले बच्चे जो है वो क्या कर रहे हैं, ओल्ड ncert वाले बच्चे Solid State नाम का चैप्टर पढ़ रहे हैं जो कल से रीस्टार्ट हुआ है। और इसमें आ गया आपका बेसिकली बिहार बोर्ड। जो न्यू ncert वाले बच्चे हैं उनका विलियन नाम का चैप्टर फिनिश हो चुका है और वो application में विलियन नाम के चैप्टर के ncert क्वेश्चंस कर रहे हैं। विलियन नाम के चैप्टर के ncert क्वेश्चंस। ncert क्वेश्चंस में अभी हमने 10-12 ncert क्वेश्चंस कर लिए, शायद ज़्यादा ही कर लिए होंगे। अब ncert क्वेश्चंस भी आपके लाइव होंगे, मतलब लाइव ही चल रहा था क्लास, अभी दो दिन से होल्ड पे थी। ये क्लास वापस से लाइव कल से स्टार्ट हो जाएगी, है ना। और Solid State तो आपकी चल ही रही है। और कल से इस क्लास का जो टाइम होगा वो टाइम तीन बजे का रहेगा, थ्री पी एम का, ठीक है। तो जो ncert सॉल्यूशंस की क्लास है विलियन नाम के बच्चों की, जो यूपी बोर्ड के बच्चे हैं, बाकी सब जो बच्चे हैं, उनकी जो क्लास है उस क्लास का टाइम क्या होने वाला है, उन बच्चों का टाइम होने वाला है तीन बजे का। डन। तो इस तरीके से आपका चलने वाला है। बस आप इस बात को ध्यान रखें कि आप हर बच्चा asl पे जो पढ़ता है, चाहे वो किसी भी बोर्ड का हो, उनको बहुत सिस्टमेटिकली पढ़ाया जाता है, ठीक है। क्लियर हो गया। अब एक बार सॉल्यूशन नाम का चैप्टर आपका ncert क्वेश्चंस हो जाएंगे, इसके बाद में बोर्ड वाइज क्वेश्चन हो जाएंगे, फिर इसका JEE वाला सेक्शन जो है, NEET वाला सेक्शन जो है वो अपन स्टार्ट कर देंगे। तो एक बार बोर्ड फिनिश, फिर JEE NEET साथ में चलेगा। वो मुझे पता है किस तरीके से पढ़ाना है, आपको उस चीज़ की चिंता नहीं करनी, बस आपको रेगुलरली क्लासेस को अटेंड करते हुए चलना है। तो Solid State का जो हम पढ़ रहे थे, इसका लेक्चर नंबर जीरो वन हमारा फिनिश हो गया था, है ना।
लेक्चर नंबर ज़ीरो वन हम लोगों ने फिनिश कर दिया था। हाथ ऊपर करें, उस समय मैंने क्लियर कर दिया आपका पॉइंट। हाथ ऊपर करें, कितने बच्चों ने कल का लेक्चर देखा था? रेज योर हैंड्स। कितने बच्चों ने कल का लेक्चर देखा था? क्योंकि आज हम इसका लेक्चर नंबर टू लेने जा रहे हैं। हाथ ऊपर करेंगे, कितने बच्चों ने कल का लेक्चर इसका देखा था? कितने बच्चों ने कल का लेक्चर इसका देखा था? कितने बच्चों ने कल का लेक्चर इसका देखा था? वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, शानदार। चलिए तो फिर आज की क्लास, वैसे तो आज की क्लास देखने के लिए पहले वाला लेक्चर देखा होना जरूरी नहीं है, फिर भी अगर देखा है तो ज्यादा बेहतर है। बच्चों आज की क्लास को शुरू करते हैं। अब मेरे साथ साथ आप नोट्स बनाते हुए चलेंगे, एक एक चीज को लिखते हुए चलेंगे, हम शानदार तरीके से पढ़ाई करने वाले हैं। बच्चों सबसे पहले आपको यह पढ़ाया गया था कल की क्लास में कि पदार्थ क्या होता है, है ना। पदार्थ का मतलब होता है हर वो वस्तु जिसका आयुष कुछ द्रव्यमान हो और जो कुछ स्थान घेरती हो उसे हम पदार्थ के नाम से जानते हैं। तो हर वह वस्तु जिसका कुछ द्रव्यमान हो और जो कुछ स्थान घेरती हो उसे हम लोग क्या कहते हैं? पदार्थ कहते हैं। बेसिकली अगर देखा जाए तो आपका पदार्थ जो है हम उसकी अवस्थाओं की बात कर लेते हैं। तो हमने देखा था पदार्थ की चार अवस्थाओं के बारे में कल हमने बात की थी, ठोस, द्रव, गैस और प्लाज्मा। लास्ट क्लास में इन चारों के बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कशन कर लिया था। हम अभी क्या कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए, अभी हम लेक्चर नंबर वन को रिवाइज कर रहे हैं, है ना। हम लेक्चर नंबर जीरो वन को रिवाइज करने का काम कर रहे हैं। तो अभी हम लेक्चर नंबर वन को रिवाइज कर रहे हैं। तो मैं क्या बोला था आपसे, मैं ये बोला था कि ठोस, द्रव, गैस और प्लाज्मा, इस तरीके से आप इसको बांट सकते हैं। अब जो आपका ठोस है, आप ठोस को आज हम पढ़ेंगे कि इस ठोस का ज्यामिति के आधार पर वर्गीकरण जब हम करते हैं तो ज्यामिति के आधार पर, ज्यामिति के आधार पर हम, कल हमने पढ़ लिया था, ज्यामिति के आधार पे हम ठोस को दो भागों में बांट सकते हैं, एक क्रिस्टलीय ठोस और एक अक्रिस्टलीय ठोस। तो ज्यामिति के आधार पर ठोस को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक क्रिस्टलीय ठोस एक क्रिस्टलीय ठोस और दूसरा है अक्रिस्टलीय ठोस। क्रिस्टलीय ठोस और दूसरा है अक्रिस्टलीय ठोस। आज हमको इन दोनों का विस्तार में अध्ययन करना है। आज की पूरी क्लास इसी चीज के लिए डेडिकेटेड है। तो शुरू करें। अब आप इस बात को समझना कि क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस, क्रिस्टलीय ठोस को बोलते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड, और अक्रिस्टलीय ठोस को बोलते हैं अमॉर्फस सॉलिड। हमें इन दोनों का आज बहुत डिटेल में अध्ययन करना है। तो रेडी हैं सर? तीन बजे इंग्लिश का क्लास चलता है। अभी इंग्लिश की क्लास को मैं वैसे भी होल्ड करने वाला हूँ, मैं रोकूंगा इंग्लिश की क्लास अभी आपकी, क्योंकि अभी हमें मेन सब्जेक्ट्स के सिलेबस को कवर करना है। तो अभी आने वाले एक महीने में इंग्लिश की क्लास को रोकने वाला हूँ, पहले ही बता रहा हूँ। इंग्लिश के सब्जेक्ट को मैं मई में स्टार्ट करूंगा वापस। अप्रैल में आपको जेई पे फोकस करना है, NEET पे फोकस करना है, बोर्ड के physics, chemistry, mathematics, biology, major subjects पे फोकस करना है। आपके ashish sir को पता है कि कौन से चैप्टर को कब करवाना है, कौन से सब्जेक्ट को कब करवाना है। जब आपने मुझ पर भरोसा कर लिया है, मुझ पर विश्वास कर लिया है, तो आपको चिंता नहीं लेनी है। आपको एकदम मस्त होकर के बस मेरे साथ पढ़ते रहना है। क्लियर है बात? चलो, अब आप एक बात बता सकते हो मुझे कमेंट सेक्शन में कि यहां तक एकदम क्लियर हो गया? अगर यहां तक कल वाला लेक्चर आपको याद आ गया, आज की क्लास के लिए आप एकदम तैयार हो, तो सब बच्चे फटाफट से कमेंट सेक्शन में एक कमेंट कर देंगे हैशटैग जिद कर। फटाफट से कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देंगे हैशटैग जिद कर। फटाफट से सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में अभी के अभी एक कमेंट कर देंगे और वो कमेंट होगा हैशटैग जिद कर। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में एक कमेंट सबका आ जाना चाहिए हैशटैग जिद कर। कमेंट सेक्शन के लिए कमेंट हैशटैग जिद कर शुरू करते हैं। अब आपकी कॉपी में, जैसे आपकी कॉपी कैसी होती है, आपकी कॉपी ऐसी होती है, है ना, ऐसी होती है। आप ऐसे ना लिखेंगे, आप अपनी कॉपी के अंदर ऐसे नोट करेंगे इस तरीके से, ठीक है, ऐसे लिखेंगे आप ऐसे। तो ऐसे लिखने की जगह अपनी कॉपी को टेढ़ा कर लीजिए और ऐसे लिखना शुरू कीजिए। ओके, अब जो अब अंतर करने वाले हैं वो हमें इस तरह से लिखना है। चलिए, हम हम डिफरेंस करेंगे।
हम डिफरेंस करेंगे। क्रिस्टलीय ठोस तथा अक्रिस्टलीय ठोस के बीच में। क्रिस्टलीय ठोस तथा अक्रिस्टलीय ठोस के बीच में। तो अपन अंतर करेंगे क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस के बीच में। और जब अपन इन दोनों के बीच में अंतर कर रहे होंगे तो भाई अगर किसी में अंतर करना है तो उस अंतर के लिए कोई ना कोई गुण तो होना चाहिए, है ना? तो अंतर के लिए जो गुण हम काम में लेते हैं, जिस गुण के आधार पे हम अंतर करेंगे, वो गुण अपन यहां लिखते हुए चलेंगे। तो स्टार्ट करें, चलो। सबसे पहली चीज, जिस आधार पे हम गुण करने जा रहे हैं वो है ज्यामिति। जैसा कि मैंने आपको बताया, जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था स्टार्टिंग में ही कि क्रिस्टलीय ठोस, जिसे हम अंग्रेजी में क्रिस्टलाइन सॉलिड कहते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए एक बात आपको अच्छे से दिमाग में रखनी है कि क्रिस्टलाइन सॉलिड वो सॉलिड होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस वो ठोस होते हैं जिनकी ज्यामिति निश्चित होती है। वापस से कम ऑन, क्रिस्टलीय ठोस वो ठोस होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस वो ठोस होते हैं जिनकी ज्यामिति निश्चित होती है, राइट। निश्चित ज्यामिति का मतलब क्या है सर? निश्चित ज्यामिति का मतलब है कि ये एक फिक्स पैटर्न में आपस में कनेक्ट होते हैं। मैं डायग्राम बनाता हूं, आपको डायग्राम देख के समझ में आ जाएगा। जैसे ये एक क्रिस्टलाइन सॉलिड का मैंने आपके सामने डायग्राम बनाया। क्या इस डायग्राम को देख करके आपको लग रहा है कि हाँ सर आप सही बात बोल रहे हो, यहां पे एक निश्चित ज्यामिति है? इस डायग्राम को देख करके आपको क्या लग रहा है? क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं कि हाँ सर आप सही बोल रहे हैं, यहां पर एक निश्चित ज्यामिति है? वो निश्चित ज्यामिति किस प्रकार की है? वो निश्चित ज्यामिति एक हेक्सागन है। हेक्सागन के रूप में सारे आपस में कनेक्टेड है। सर अब हम समझ भी पा रहे हैं कि आगे अगर हमें कहा जाए कि इसको पूरा कीजिए तो हम इस प्रकार से हेक्सागन बनाते हुए और भी आगे ज्योमेट्री को, आगे ज्योमेट्री को बना सकते हैं। और अगर यही मैं ऐसा बना के देता आपको, क्या इसके अंदर आपको कोई निश्चित ज्यामिति दिख रही है? या आप मुझे ये कहोगे सर ये तो कुछ भी है, यहाँ तो कोई भी निश्चित ज्यामिति नहीं है। सर यहाँ पे किसी भी प्रकार की कोई निश्चित ज्यामिति नहीं है। तो जब ठोस के अंदर कण आपस में इस प्रकार से चिपके हों कि वहां पर उनकी ज्यामिति निश्चित हो, उनका स्ट्रक्चर बिल्कुल सही से समझ में आ रहा हो, देख करके आप अंदाज लगा सकें। जैसे मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं, जैसे इस प्रकार की कोई ज्यामिति आपने देखी, अभी आपको सब समझ में आएगा। ashish sir की क्लास में बैठे हो, ऐसा हो नहीं सकता कि तुम गधों के को समझ में ना आए। मैं छोड़ूंगा ही नहीं तुम्हें तब तक जब तक कि तुम्हें समझ में नहीं आएगा। काहे चिंता करते हो भाई, सब समझा के छोड़ेंगे आपको। आपने asl पर भरोसा किया है, आपने asl के साथ पढ़ाई कर रहे हैं, आपको पूरे साल पढ़ाया जाएगा और पूरे साल एक एक चीज़ समझा के पढ़ाया जाएगा। और मैं वैसे भी ईयर लॉन्ग कोर्सेज में बिलीव करता हूँ, मैं ऐसे पढ़ाने में बिलीव करता हूँ कि हर बच्चा समझे और हर बच्चा पढ़ाई को एंजॉय करे। हम्म। आपके सामने मैंने एक व्यवस्था बनाई है। निधि कुमारी, ये लाइव क्लास है बट ये ashish sir की क्लास है। मैं बच्चों से बातचीत तभी करता हूँ जब मुझे ज़रूरी लगता है। मैं बच्चों का समय ख़राब करने के लिए आकर के चिटचैट नहीं करता हूँ। तो मेरी क्लास में आपको मैं, मैं इलेवेंथ के बच्चों को पढ़ाता हूँ, ट्वेल्थ को पढ़ाता हूँ, जेई और NEET को पढ़ाता हूँ। तो मैं बेसिक से लेकर के बहुत एडवांस तक की क्लासेस लेता हूँ, इसलिए मैं बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। उत्सव ये क्लास बिल्कुल लाइव है, पर मैं आपको हर बार सबूत नहीं दूंगा। आज मैंने आपका कमेंट देख लिया अभी कि भाई पूछ रहे हैं, उत्सव कमेंट करें, निधि जी ये क्लास रिकॉर्डेड है, लाइव नहीं है। अब मैंने आपका जवाब एक बार दे दिया। आप अपने गुरु की बार बार परीक्षा मत लीजिए, आप अपने गुरु की बार बार परीक्षा मत लीजिए। आपको अगर कुछ करना है लाइफ में तो अपने गुरु को समर्पित कीजिए खुद को। अगर आप मेरी परीक्षा लेते रह जाओगे तो पूरे साल निकल जाएगा, मैं तो परीक्षा में पास हो ही जाऊंगा, आप फेल हो जाओगे, क्योंकि बिना समर्पण के ज्ञान संभव नहीं है। ठीक है प्रभु, चलिए।
यहां एक निश्चित क्रम है, वो निश्चित क्रम बताऊं मैं क्या है? हर एक, आप ध्यान से देखना, आप समझेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा कि हर एक भरे हुए गोले को चारों तरफ से खाली गोलों ने घेर रखा है। देखो, हर एक भरे हुए गोलों को चारों तरफ से खाली गोलों ने घेर रखा है और हर एक खाली गोले को चारों तरफ से भरे हुए गोलों ने घेर रखा है। क्रम है, निश्चित क्रम है, निश्चित क्रम है। हर खाली के बाद भरा हुआ, भरे के बाद खाली, खाली के बाद भरा हुआ, भरे के बाद खाली, भरे के बाद खाली, खाली के बाद भरा हुआ, भरे के बाद खाली, खाली के बाद भरा हुआ, ऑल्टरनेट, एक के बाद एक के बाद एक, इस प्रकार का एक क्रम है। मतलब यहां पर निश्चित क्रम है, यहां पे एक निश्चित ज्यामिति है। तो इस प्रकार की निश्चित ज्यामिति जो है, ऐसे यौगिक जिनके अंदर हो, इस प्रकार की संरचना जिनमें हो, उन्हें हम क्रिस्टलीय ठोस के नाम से जानते हैं। और इसी को अभी मैं रैंडम कर दूं, कोई भी गोला उसकी मर्जी जहां पे पड़ा हुआ है, कोई कनेक्शन नहीं है, जिसकी मर्जी वो गोले को वहां ले जाके रख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा गोला कहां पर है, कोई निश्चित क्रम नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता किसको कहां रखा हुआ है, जहां मर्जी वहां पे गोले आपस में चिपके हुए हैं, जहां मर्जी जैसे गोले आपस में चिपके हुए हैं। तो इस प्रकार के ठोस को जहां पे कोई निश्चित क्रम नहीं है, जहां पे जिसकी जो मर्जी वो वहां जाकर के लग गया, इसे हम कहते हैं अक्रिस्टलीय ठोस। तो चलिए डायग्राम आपने बना लिया होगा, नहीं बनाया तो बनाइए, साथ में लैंग्वेज लिखिए इसकी, मैं आपको इसकी लैंग्वेज लिखवाता हूँ। इसमें ऐसा है कि यहाँ इस प्रकार के ठोस की, इस प्रकार के ठोस की, इस प्रकार के ठोस की एक निश्चित ज्यामिति होती है। इस प्रकार के ठोस की एक निश्चित ज्यामिति होती है, ज्योमेट्री है ना, निश्चित ज्यामिति होती है। इस प्रकार के ठोस की क्या होती है, एक निश्चित ज्यामिति होती है। नोट करें, इस प्रकार के ठोस की एक निश्चित ज्यामिति होती है। इस प्रकार के ठोस की एक निश्चित ज्यामिति होती है। यहां पर इस प्रकार के ठोस की, इस प्रकार के ठोस की कोई निश्चित ज्यामिति नहीं होती है। इस प्रकार के ठोस की ज्यामिति अनिश्चित होती है, कुछ भी कहीं भी कैसा भी अनिश्चित होती है। दोनों चित्र बना लीजिए जिस तरह से चित्र में दिखाया हुआ है, ठीक है। कोई दिक्कत है, परेशानी है, मजा आ रहा है पढ़ने में, बढ़िया, डायग्राम बना लो, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, समझ में आ गया निश्चित ज्यामिति, बढ़िया। अब आते हैं सेकंड अंतर के ऊपर। वापस से वही, यहाँ पर गुण रहेगा, यहाँ पर अपन क्रिस्टलीय ठोस के बारे में लिखेंगे, है ना, और यहाँ पे अपन अक्रिस्टलीय ठोस के बारे में लिखेंगे। ठीक है, चलो हो गया, पढ़े। अब अपन सेकंड गुण की बात करते हैं। सेकंड गुण मैं आपको बताने जा रहा हूं, परास। परास को अंग्रेजी में कहते हैं रेंज। एक बात बताओ, मैंने आपको एक चीज बोली, मैंने आपको एक चीज बोली कि आपको एक निश्चित पैटर्न के अंदर एक व्यवस्था बनानी है। निश्चित पैटर्न का मतलब, फॉर एग्जांपल मैंने आपको ऐसे कहा कि आपको एक ईंट, फिर दूसरी ईंट, फिर तीसरी ईंट, ऐसे आपस में ज्वाइन करते हुए चलना है, फिर इसके ऊपर अगली ईंट, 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 ऐसे ज्वाइन करते हुए चलना है। ये मैंने आपको ईंटों के ज्वाइन करने का एक क्रम समझा दिया कि आपको इस तरह से एक ब्लॉक के ऊपर दूसरे ब्लॉक के ऊपर तीसरा ब्लॉक रखते हुए चलना है। और एक मैंने आपको कहा कि आपको ब्लॉक निश्चित क्रम में नहीं रखने, आपको तो ब्लॉक ऐसे रखने अंट शंट, एक के ऊपर ऐसे दो रख दिए, फिर एक के ऊपर एक रख दिया, फिर इसके ऊपर एक को टिकाने की कोशिश करी, फिर इसके ऊपर दूसरा टिकाने की कोशिश करी, ऐसे इस तरीके से रखना है।
ये होता है निश्चित, ये होता है अनिश्चित। अब मेरा सवाल ये है कि इस तरीके से आप ज्यादा ऊंची दीवार बना पाओगे या अंट शंट कैसे भी कुछ भी रख के, एक ईंट को आपने ऐसे रख दिया, कैसे भी कुछ भी रख के आप बड़ी दीवार बना पाओगे? बड़ी दीवार कहां बनेगी? नंबर वन में बड़ी दीवार बनेगी या नंबर टू में बड़ी दीवार बनेगी? कमेंट करके बताओ। नंबर वन में बड़ी दीवार बनेगी या नंबर टू में बड़ी दीवार बनेगी? कमेंट करके बताओ। नंबर वन में बड़ी दीवार बनेगी या नंबर टू में बड़ी दीवार बनेगी? कमेंट करके बताओ। वेरी गुड, मतलब अब आपने खुद ही जवाब दे दिया, मुझे पढ़ाना ही नहीं पड़ा, आपका खुद का जवाब आ गया। क्या जवाब आ गया? कि जब जब आप एक निश्चित क्रम में चीजों को जोड़ते हुए चलते हैं, जब आप एक निश्चित क्रम में चीजों को जोड़ते हुए चलते हैं तो लंबी व्यवस्था बनती है। इसको बोलते हैं लॉन्ग रेंज, दीर्घ परासी व्यवस्था। और जब आप यादृच्छिक रूप में अनिश्चित ज्यामिति के अंदर चीजों को बनाते हैं तो आप ज्यादा लंबा नहीं बना सकते, थोड़ी दूर तक ही जाएगी। तो मतलब इसकी रेंज क्रिस्टलीय ठोस के अंदर जो व्यवस्था है वो दीर्घ परासी होती है, लॉन्ग रेंज होती है, और यहां पर लघु परासी होती है, ज्यादा लंबी नहीं चल पाती। समझ आ गया पॉइंट? लिख लीजिए। यहां निश्चित ज्यामिति होने के कारण, यहां निश्चित ज्यामिति होने के कारण, यहां निश्चित ज्यामिति होने के कारण किस प्रकार की व्यवस्था होती है? दीर्घ परासी व्यवस्था होती है, दीर्घ परासी व्यवस्था होती है, दीर्घ परासी व्यवस्था होती है। मतलब यहां पे ज्यामिति निश्चित है, तो यहां पर निश्चित ज्यामिति होने के कारण दीर्घ परासी व्यवस्था देखने को मिलती है, लॉन्ग टर्म दीर्घ परासी व्यवस्था होती है। और यहां अनिश्चित ज्यामिति होने के कारण, मतलब दीर्घ परासी का मतलब होता है, हो गया लॉन्ग रेंज, इसकी रेंज लंबी होती है। रेंज का मतलब समझते हैं ना, बंदूक की रेंज होती है कि गोली कितनी दूर जाएगी, उसको रेंज बोलते हैं। परास वर्ड का मतलब समझ में आता है? हाँ, तो यहां अनिश्चित ज्यामिति होने के कारण, यहां अनिश्चित ज्यामिति होने के कारण, यहां अनिश्चित ज्यामिति होने के कारण किस प्रकार की व्यवस्था होती है? लघु परासी व्यवस्था होती है। निश्चित ज्यामिति होने के कारण लघु परासी व्यवस्था होती है। यहाँ अनिश्चित ज्यामिति होने के कारण लघु परासी व्यवस्था होती है, मतलब यहाँ पे इधर लॉन्ग रेंज होती है और यहाँ पर शॉर्ट रेंज होती है। यहाँ पर लॉन्ग रेंज होती है और यहाँ पर शॉर्ट रेंज होती है। तीसरा तीसरा अंतर देखते हैं अपन अब किस बात पर अंतर करने जा रहे हैं, ध्यान से सुनना। गलनांक एवं क्वथनांक, इसके बारे में बात करेंगे। सुनना बात को और समझना। सबसे पहले तो क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोस का एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं। इसके एग्जाम्पल में आ गया आपका NaCl नमक, जो घर में आप खाते हो बड़े चाव से, और इसका एग्जाम्पल आता है रबड़, जो टायरों में लगा होता है। अब दिमाग दिमाग लगा करके चीजें समझ में आएंगी, ठीक है, ओके। NaCl क्या है? नमक। NaCl क्या है? क्रिस्टलीय ठोस। तो प्यारे बच्चों, जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, कम ऑन, जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनका एक गुण होता है। कैसा गुण? कि क्रिस्टलीय ठोस को जब पिघालते हैं तो वो एक फिक्स टेम्परेचर पे पिघल जाते हैं। क्रिस्टलीय ठोस को जब उबालते हैं तो वो एक फिक्स टेम्परेचर पे उबल जाते हैं, और हर एक ठोस का वो टेम्परेचर अलग-अलग होता है। मतलब क्रिस्टलीय ठोस जैसे कि नमक, इनका निश्चित और अभिलाक्षणिक गलनांक और क्वथनांक होते हैं। अभिलाक्षणिक का मतलब क्या है कि हर ठोस का अपना अपना अलग-अलग होगा, और निश्चित का मतलब है फिक्स होगा। परासी का मतलब पूछ रही है एक बच्ची, परास का मतलब होता है कितनी दूर तक वो व्यवस्था जाएगी, कितनी दूर तक। जैसे बंदूक की गोली कितनी दूर तक जा रही है वो उसकी रेंज होगी। जैसे मशीन गन की रेंज ज्यादा होती है, पिस्टल की कम होती है, ऐसे। हाँ जी, तो अपन वापस आते हैं। तो नमक जो है उस नमक को गलाओगे तो गलेगा भी एक निश्चित तापमान पे, नमक को उबालोगे तो उबलेगा भी एक निश्चित तापमान पे, ठीक है। नमक के साथ ऐसा है। अब आते हैं अपन रबर के साथ। क्या कभी आपने टायर को जलते हुए देखा है? क्या आपने कभी क्या आपने कभी टायर को जलते हुए देखा है? जब टायर जलता है तो उसके कुछ हिस्से से धुआं निकल रहा होता है, उसका कुछ हिस्सा पिघल रहा होता है और उसका कुछ हिस्सा सॉलिड रहता है। मतलब टायर को जलते हुए अगर आपने कभी देखा है, आपने जब भी कोई ऐसे कांड होते रहते हैं तो वैसे भी टायर जला देते हैं लोग ऐसे ही मजे मजे में, है ना। तो जब आप टायर को जलते हुए देखोगे तो आप क्या पाओगे, जब टायर जलता है तो उसका एक हिस्सा में से धुआं निकलना शुरू हो जाता है, दूसरा हिस्सा ऐसे पिघल रहा होता है और तीसरा हिस्सा उसका एकदम ठोस रहता है। मतलब कोई फिक्स टेम्परेचर नहीं है, यहां पर एक रेंज है। जैसे मैं आपको बोलूं कि नमक एग्जाम्पल के तौर पे, मैं ऐसे ही आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे नमक 75 डिग्री सेंटीग्रेड पे उबलता है तो फिक्स 75 पे उबल जाएगा। बट रबर के केस में ऐसा नहीं है। रबर के केस में तुमको ये बोलूंगा कि भाई 50 से लेकर के 50 से लेकर 80 के बीच में रबर धीरे धीरे नरम पड़ेगा और फिर उबलना शुरू कर देगा। कहने का मतलब यहां पर गलनांक और क्वथनांक निश्चित नहीं है, यहां पे गलनांक और क्वथनांक की एक रेंज है कि यहां से यहां तक के तापमान में ये धीरे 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 नरम पड़ेंगे, कि यहां से यहां तक की रेंज में ये धीरे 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 नरम पड़ेंगे, यहां से यहां तक की रेंज में ये धीरे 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 नरम पड़ेंगे। जबकि इधर क्या है, जबकि इधर क्या है, एक फिक्स तापमान पे उबलना शुरू कर देंगे, एक फिक्स तापमान पे उबलना शुरू कर देंगे। तो यहां पे एक निश्चित और अभिलाक्षणिक गलनांक क्वथनांक होते हैं, बात समझे मेरी। और यहां पे क्या होता है, यहां एक तापमान की रेंज है। रेंज का मतलब होता है यहां से यहां तक ऐसे, तो यहां ये व्यवस्था यहां से यहां तक जा रही है, लघु परासी, ये यहां से यहां में खत्म हो गई, दीर्घ और लघु। रेंज का मतलब होता है शुरुआत से अंतिम बिंदु की बात होती है। तो यहां पर जब गलनांक और क्वथनांक की बात होती है, जैसी ही बात समझ में आ जाए फटाफट से हैशटैग मक्खन लिख दिया करो कमेंट सेक्शन में, तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा कि क्रिस्टलीय ठोस जो है, क्रिस्टलीय ठोस जो है उनमें एक निश्चित और अभिलाक्षणिक गलनांक क्वथनांक होते हैं। जबकि यहां क्या होता है मेरे दोस्त, यहां क्या होता है मेरे दोस्त, यहां एक रेंज है भाई, उस रेंज के अंदर ही ये गलेंगे, उस रेंज में धीरे धीरे नरम पड़ेंगे, मतलब एक फिक्स तापमान पे नहीं उबलेंगे, एक फिक्स तापमान पे गलेंगे। हाथ ऊपर कर दो, हैशटैग मक्खन लिख दो अगर मेरी ये बात समझ में आ गई है। हैशटैग मक्खन इन द कमेंट सेक्शन अगर मेरी ये बात समझ में आ गई है। बताओ।
आ गया? वेरी गुड, लिखवा दे। चलो, निश्चित एवं यहां इस प्रकार के ठोस का, इस प्रकार के ठोस का निश्चित एवं अभिलाक्षणिक। निश्चित का मतलब हो गया फिक्स, अभिलाक्षणिक का मतलब समझाता हूं। निश्चित एवं अभिलाक्षणिक। देखो एक बात बताओ, क्या सभी क्रिस्टलीय ठोस का गलनांक और क्वथनांक फिक्स होता है? हाँ सर। क्या सबका समान होता है? नहीं। अगर एक पिचहत्तर पे उबल रहा है, एक सौ पे उबलेगा, एक डेढ़ सौ पे उबलेगा, एक दो सौ पे उबलेगा, एक पिचहत्तर पे उबलेगा, एक पच्चीस पे उबलेगा। मतलब क्या है? मतलब क्या है कि निश्चित है, मतलब यहां कोई रेंज नहीं है, यहां एक फिक्स तापमान है, पहली बात। दूसरी बात, अभिलाक्षणिक है। अभिलाक्षणिक होने का मतलब है कि हर एक ठोस के लिए अलग-अलग है। अभिलाक्षणिक होने का मतलब क्या है? अभिलाक्षणिक होने का मतलब है हर एक ठोस के लिए अलग-अलग है। अभिलाक्षणिक होने का मतलब यह हर एक ठोस के लिए अलग-अलग है, पर निश्चित है, पर निश्चित है। जब तक तुम्हें समझ में नहीं आएगा आपके ashish sir आगे नहीं बढ़ेंगे, तो मत परेशान हो। मैं जब तक किसी बच्चे को समझा नहीं देता तब तक मैं अपनी क्लास को आगे लेके नहीं जाऊंगा। सही बात है, सही बात है, बोलो सही बात है क्या? पक्का बेटा? मस्त मजा आ रहा है, आगे बढ़े। <clears throat> हाँ, तो इस प्रकार के ठोस का निश्चित एवं अभिलाक्षणिक गलनांक एवं क्वथनांक होता है। इधर क्या है? इधर क्या है? इस प्रकार के ठोस का गलनांक एवं क्वथनांक अनिश्चित होता है। गलनांक एवं क्वथनांक, गलनांक एवं क्वथनांक अनिश्चित होता है।
ये तापमान की एक परास में, ये तापमान के, ये तापमान के एक परास में, ये तापमान के एक परास में, मतलब रेंज, ये तापमान का एक रेंज होगा, ये तापमान का एक रेंज होगा, ये तापमान के एक परास में, एक रेंज में धीरे धीरे नरम पड़ते हैं। तापमान की एक रेंज में धीरे धीरे नरम पड़ते हैं। तापमान की एक रेंज में धीरे धीरे क्या पड़ते हैं, नरम पड़ते हैं। तो तापमान की एक रेंज में, तापमान की एक रेंज में धीरे धीरे क्या होता है, नरम पड़ते हैं। ये इनकी कहानी है, तापमान की एक रेंज में धीरे धीरे नरम पड़ते हैं। बढ़िया है, बताओ बेटा, यहाँ तक मस्त समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ गया, ओके। अब हम अगली चीज़ जो पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत शानदार है, और उसके लिए आपको थोड़ा बहुत थ्योरी का आइडिया होना ज़रूरी है। तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, बढ़िया बात बताऊंगा, मज़ा आ जाएगा आपको, सुन के ही मज़ा आ जाएगा। आपने एक कंटेनर में, कंटेनर समझते हो, पात्र, एक पात्र में, आपने एक पात्र में, आपने एक पात्र में एक पात्र को रखा और पात्र में भर लिया बर्फ, और बर्फ आप बहुत ठंडी लेकर के आए। बर्फ का तापमान था माइनस का दस डिग्री सेंटीग्रेड। फ्रिज में से आपने बर्फ निकाली, बर्फ भयंकर ठंडी थी, माइनस का दस डिग्री सेंटीग्रेड। आपने कहा कि मैं आज इस बर्फ को पिघाल के रहूंगा। आपने नीचे लैंप लगाया और लैंप लगा के आपने इस बर्फ को गर्म करना शुरू कर दिया। फिर आपने क्या किया, आप ये भी देखना चाहते थे कि जब बर्फ़ गर्म हो रही है तो तापमान पे क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो उसके लिए आपने क्या किया, आपने ये चेक करने के लिए अंदर एक थर्मामीटर लगा दिया, है ना। ये चीज़ चेक करने के लिए कि तापमान के साथ क्या हो रहा है, आपने एक थर्मामीटर यहाँ पे लगा दिया। अब सुनना ध्यान से, आपको क्या देखने को मिलता है।
आपने ये देखा कि जब आपने गर्म करना शुरू किया था तो बर्फ का टेम्परेचर था माइनस का 10 डिग्री सेंटीग्रेड, सही है? जब आपने गर्म करना शुरू किया था, जब आपने गर्म करना शुरू किया था उस समय जो तापमान था बर्फ का वो कितना था मेरे दोस्त? माइनस का 10 डिग्री सेंटीग्रेड। आपने गर्म करना शुरू किया, तापमान बढ़ा, माइनस का 9 हो गया, और बढ़ा माइनस का 7 हो गया, और बढ़ा माइनस का 6 हो गया, और बढ़ा माइनस का 5 हो गया, और बढ़ा माइनस का 4 हो गया। पता है ना आपको माइनस में 4 बड़ा होता है माइनस के पास से, और बड़ा माइनस का 2 हो गया, और बड़ा माइनस का 1 हो गया, और बड़ा 0 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। अब 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे शानदार जादू हो गया। क्या जादू हुआ? अब आप तापमान को यहां से आपने स्टोव को ऑन रख रखा है, हीट आप लगातार दिए जा रहे हो, पर आप क्या देखते हो, अब 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे तापमान फिक्स हो गया काफी देर के लिए। आप गर्म किए जा रहे हो, गर्म किए जा रहे हो, गर्म किए जा रहे हो, पर तापमान 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या हो गया, फिक्स हो गया। क्यों? क्योंकि अब 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर एक कांड होना शुरू हो गया है और उस कांड का नाम है अवस्था परिवर्तन। 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे एक कांड ने होना शुरू हो गया है, एक कांड होना शुरू हो गया है और उस कांड का नाम क्या है बेटा? अवस्था परिवर्तन। मतलब अब आपकी बर्फ जो है वो पानी में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो चुकी है। अब आपकी बर्फ क्या बनने लगी है? पानी बनने लगी है। अब आप पता है क्या देखते हो, जब तक आपकी सारी की सारी बर्फ पानी में नहीं बदल जाती तब तक आपका टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे फिक्स रहता है। मतलब जितना भी सॉलिड है वो गैस में कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक आपका तापमान जीरो का जीरो बना होता है। क्यों? क्योंकि पहले जो आप ऊष्मा दे रहे थे वो तापमान बढ़ाने में काम आ रही थी, पर अब जो आप ऊष्मा दे रहे हो वो तापमान बढ़ाने में काम नहीं आ रही है, वो अवस्था परिवर्तन करने में काम आ रही है। तो वो चुपचाप अंदर जाकर के अवस्था को परिवर्तित कर रही है। इसको लेटेंट हीट या गुप्त ऊष्मा कहते हैं। छोड़ो, इतना दिमाग मत लगाओ, मोटी मोटी बात समझो। जब सारा बर्फ पानी, सॉरी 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 गैस नहीं होगा, लिक्विड होगा, ठोस से गैस, ठोस से द्रव, ठोस से द्रव, द्रव, ठोस से द्रव, ठोस से द्रव।
मस्त बात समझना मेरी। अब क्या होता है? अब तो होता है मजेदार चीज। क्या मजेदार चीज होती है? अब ये होता है, अब जब सारा का सारा बर्फ पानी बन जाती है, जब सारी की सारी बर्फ पानी बन जाती है, अब टेम्परेचर वापस बढ़ना शुरू होता है। अब टेम्परेचर ज़ीरो से दस डिग्री होता है, फिर बीस डिग्री होता है, फिर चालीस डिग्री होता है, फिर साठ डिग्री होता है, फिर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर आकर के फिर से टेम्परेचर फिक्स हो जाता है। फिर वो हंड्रेड का हंड्रेड ही काफ़ी देर तक बना रहता है। कोई बच्चा मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में ऐसा क्यों? क्योंकि हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे फिर से एक कांड होता है, वो कांड का नाम है अवस्था परिवर्तन। इसमें क्या होता है? इसमें आपका सॉलिड जो है, इसमें जो आपका लिक्विड है, जो आपका पानी है, वो अब किसमें बदल रहा होगा? भाप में। तो अब आपका पानी भाप में बदलता है, मतलब आपका लिक्विड जो है वो गैस में बदल रहा होता है। तो जब तक आपका पूरा का पूरा लिक्विड गैस में नहीं बदल जाता, कम ऑन, जब तक आपका पूरा का पूरा लिक्विड, जब तक आपका पूरा का पूरा लिक्विड गैस में नहीं बदल जाता, तापमान अब वापस से हंड्रेड बना रहेगा, फिर बढ़ना शुरू होगा। फिर जब पूरा कन्वर्जन हो जाएगा उसके बाद फिर एक हंड्रेड, फिर बढ़ना शुरू करेगा एक सौ दस, एक सौ बीस, ऐसा। मतलब अगर मैं एक ग्राफ बनाने की कोशिश करूं, और बेटा अगर इसका उल्टा करेंगे तो क्या होगा? अगर मैं भाप को ठंडा करूं तो क्या होगा? मान लो भाप जो है वो आपकी 120 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, आप भाप को ठंडा करोगे 110 होगी, 100 पर आकर के भाप फिक्स हो जाएगी। फिर उसका आप ठंडा किए जा रहे हो, आपने फ्रिज में रख रखा है, ठंडा किए जा रहे हो, ठंडा किए जा रहे हो, ठंडा किए जा रहे हो, पर टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड फिक्स रहेगा। क्यों? क्योंकि आपकी गैस जो है वो किस में बदल रही होगी? लिक्विड में। तो जब तक आपका भाप पूरा का पूरा पानी में नहीं बदल जाता, टेम्परेचर सो बना रहेगा। फिर उसके बाद में जब पूरा पानी बन चुका होगा, टेम्परेचर 90 होगा, 80 होगा, 70 होगा, फिर ज़ीरो होगा। ज़ीरो पर आकर के फिर से आपका टेम्परेचर फिक्स हो जाएगा। आप उसको कितनी देर फ्रिज में रख लो, जब तक पूरा का पूरा पानी, जब तक पूरा का पूरा पानी बर्फ नहीं बन जाता, तब तक टेम्परेचर यही रहेगा, क्योंकि अब लिक्विड से हम सॉलिड की तरफ जा रहे हैं। और फिर टेम्परेचर गिरना शुरू होगा minus one, minus two, minus three, इसका उल्टा होगा। तो मान लेते हैं मैं यहां पर एक शीतलन वक्र बना रहा हूं, शीतलन वक्र।
शीतलन वक्र मतलब ठंडा कर रहा हूं मैं, ठीक है। यहाँ टाइम ले लिया मैंने, टाइम के साथ साथ मैं ठंडा कर रहा हूं, और यहाँ मैं देख रहा हूं तापमान, यहाँ मैं देख रहा हूं तापमान। तो मान लेते हैं पहले तापमान 120 डिग्री सेंटीग्रेड था, जैसे जैसे आप ठंडा करोगे टाइम के साथ साथ तापमान कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा। उसके बाद 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तापमान क्या हो गया, फिक्स हो गया। इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, यहां पर अवस्था परिवर्तन हो रहा है। फिर क्या होगा, जब अवस्था परिवर्तित हो चुकी होगी फिर ठंडा होगा, ठंडा होगा, ठंडा होगा, ठंडा होगा, ठंडा होगा, और उसके बाद क्या होगा, अगर पानी के लिए बना रहे हो तो ये पॉइंट जैसे मान लो 120 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर आकर के ये फिक्स हो जाएगा जब तक कि पूरी की पूरी भाप पानी में नहीं बदल जाती। फिर ये कम होगा, कम होगा, कम होगा, कम होगा, कम होगा, फिर ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर आकर के फिर से फिक्स हो जाएगा कि जब तक पूरी की पूरी, वापस से यहाँ पे क्या हो रहा है, अवस्था परिवर्तन। अब जब तक पूरा का पूरा पानी बर्फ में ना बदल जाए ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही बना रहेगा। क्या मेरी बात सभी बच्चों के समझ में आ रही है? क्योंकि समझा तो मैं बिल्कुल देसी भाषा में रहा हूँ, आना चाहिए है ना, आना चाहिए नहीं? हाँ, तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे जब तक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान फिक्स रहेगा, जब तक कि सारा का सारा अवस्था परिवर्तन नहीं होता, उसके बाद फिर कम होना शुरू होगा। उसके बाद आप ये उम्मीद कर सकते हो कि फिर वही माइनस वन माइनस टू होगा। सही है, इस प्रकार का ग्राफ होगा। अब इस प्रकार का ग्राफ क्यों बन पा रहा है बताऊं मैं आपको, बता दूं, बता दूं भाई, इस प्रकार का ग्राफ क्यों बन पा रहा है? क्योंकि एक निश्चित तापमान है जिस पर अवस्था परिवर्तन हो रहा है, एक निश्चित तापमान है जिस पर अवस्था परिवर्तन हो रहा है। तो जब एक निश्चित और अभिलाक्षणिक गलनांक क्वथनांक होते हैं तो वक्र ऐसा आता है, क्योंकि एक निश्चित तापमान होता है जिस पर अवस्था परिवर्तन होती है तो ग्राफ फिक्स हो जाता है। एक निश्चित तापमान होता है जिस पे वापस से अवस्था परिवर्तन होती है तो ग्राफ फिक्स हो जाता है। मतलब ये वाला पॉइंट कौन सा है, अगर मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँ तो ये वाला पॉइंट कौन सा है? ये पॉइंट है जब आपकी भाप किसमें बदल रही है, पानी में, राइट। और ये वाला पॉइंट कौन सा है? ये वाला पॉइंट है जब आपका पानी किसमें बदल रहा है, बर्फ में। पानी किसमें बदल रहा है, बर्फ में। ये वो पॉइंट है मेरे भाई जब भाप बदल रही है पानी में, और ये वो पॉइंट है मेरे भाई जब पानी बदल रहा है बर्फ में। फिक्स रहेगा टेम्परेचर। तो अब आपको मैं बोलूं कि हम चौथा पॉइंट ले रहे हैं कि हम शीतलन वक्र बनाना चाह रहे हैं। हम क्या बनाना चाह रहे हैं? शीतलन वक्र। शीतलन वक्र को अंग्रेजी में कहते हैं कूलिंग कर्व।
अब क्योंकि, समझना, क्योंकि क्रिस्टलीय ठोस में, क्योंकि क्रिस्टलीय ठोस में, क्योंकि क्रिस्टलीय ठोस में एक निश्चित और अभिलाक्षणिक गलनांक क्वथनांक होते हैं, इसलिए इनमें यह स्थिति आएगी कि एक निश्चित तापमान पे अवस्था परिवर्तन के समय तापमान फिक्स हो जाएगा, फिर वापस अवस्था परिवर्तन पे तापमान फिक्स हो जाएगा। अब यहां तो जीरो डिग्री था इसलिए मैंने जीरो डिग्री पे आके फिक्स किया, अदरवाइज अगर अपन किसी और ठोस के लिए बनाएं तो ग्राफ कैसा बनेगा? जब हम समय के साथ साथ ठंडा करेंगे, सॉरी हाँ, जब हम समय के साथ साथ ठंडा करेंगे, शीतलन वक्र बना रहे हैं अपन, जब हम समय के साथ साथ ठंडा करेंगे, जब हम समय के साथ साथ ठंडा करेंगे तो जैसे इस तापमान से आपने ठंडा किया, यहाँ आप तापमान ले लें और यहाँ आप समय है, और समय के साथ साथ अपन तापमान को गिराते जा रहे हैं, ठीक है। हम ये चीज़ देख रहे हैं कि टाइम के साथ साथ हम तापमान को गिराते हुए जा रहे हैं। बढ़िया बेटा, ओके। तो तापमान स्टार्टिंग में ज़्यादा होगा, तापमान गिरेगा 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 गिरेगा, फिर अवस्था परिवर्तन पे तापमान थोड़ी देर के लिए फिक्स हो जाएगा। जब अवस्था परिवर्तन हो रही होगी मेरे दोस्त तो तापमान फिक्स हो जाएगा, फिर तापमान वापस गिरेगा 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 गिरेगा, फिर अवस्था परिवर्तन होगी तो तापमान फिक्स हो जाएगा। मतलब ये पॉइंट कौन से हैं? जब आपकी अवस्था परिवर्तन हो रही है। ये पॉइंट कौन से हैं? जब आपकी अवस्था परिवर्तन हो रही है। और अगर यही ग्राफ मैं इसके लिए बनाऊं तो, अरे यार यहां पे तो कोई निश्चित चीज है ही नहीं, ये तो एक परास में गर्म पड़ते हैं, परास में नरम पड़ते हैं, इनके साथ तो कोई फिक्स तापमान है ही नहीं। तो जब यहां पर अभिलाक्षणिक गलनांक और क्वथनांक है ही नहीं, तो ऐसा तो कोई टेम्परेचर आएगा ही नहीं जिसके ऊपर पूरी अवस्था परिवर्तन हो, उसके बाद वो कम होना शुरू हो। इसमें तो क्या होगा, इसमें तापमान कम भी होता जाएगा, पिघलता भी जाएगा, उबलता भी जाएगा, तापमान बढ़ता जाएगा, पिघलता भी जाएगा, उबलता भी जाएगा। मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि कोई निश्चित तापमान के आकर के वो वेट करेगा कि भाई तू सारा परिवर्तन कर ले फिर मैं तापमान बढ़ाऊंगा, तू सारा परिवर्तन कर ले फिर मैं तापमान कम करूंगा। ऐसा नहीं है बेटा। इसमें क्या होगा, इसमें ऐसा होगा, इसमें ऐसा होगा कि तापमान तुम कम करोगे, कम होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। इसमें कहीं भी वो पॉइंट नहीं आएगा, इसमें कहीं भी वो पॉइंट नहीं आएगा जब आपको ऐसा देखने को मिले कि बीच में रुक गया हो, ऐसा नहीं होगा। मतलब अगर मैं यहां से किसी बच्चे को बोलूं, बच्चा ले लूं कोई, कौन सा बच्चा मिलेगा मुझे, विकास को ले लें, विकास कुमार को। तो मैंने विकास को बोला, मैंने कहा विकास एक काम कर बेटा, यहां से फिसल पट्टी खा। तो मैंने विकास को कहा कि विकास यहां से फिसल पट्टी खा, और मैंने एक और बच्चा ले लिया अपना, अ, रूही, रूही को ला मैंने, रूही को मैंने कहा रूही तुम यहां से फिसल पट्टी खाओ। तो रूही जो है रूही जो है वो यहाँ से फिसल पट्टी खाती हुई नीचे आती है। एक बात बताओ, क्या विकास आराम से एक बार में नीचे आ जाएगा? नहीं सर, विकास पहले ढम करके यहाँ गिरेगा, फिर यूं चलेगा, फिर ढम करके गिरेगा, फिर यूं आएगा। मतलब विकास कॉन्टिन्यूअस नीचे नहीं आएगा, लगातार नीचे नहीं आएगा। पर अगर वही मैं रूही की बात करूं तो रूही यहां से फिसल पट्टी खाना शुरू करेगी, शक करके नीचे आ जाएगी। सही बात है। मतलब ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ नॉन कॉन्टिन्यूअस है, लगातार नहीं है, यह असतत है। और ये जो ग्राफ है सतत है, एक साथ है, खट करके आप इसमें नीचे आ सकते हो। मतलब आप यहां लिखेंगे इस प्रकार के ठोस के लिए, लैंग्वेज लिखवा रहा हूं, इस प्रकार के ठोस के लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए शीतलन वक्र असतत होता है। इस प्रकार के ठोस के लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए शीतलन वक्र ठीक है, तो इस प्रकार के ठोस के लिए शीतलन वक्र असतत होता है, मतलब नॉन कॉन्टिन्यूअस। और इस प्रकार के लिए बेटा, इसके लिए, इसके लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए, इस प्रकार के ठोस के लिए शीतलन वक्र, इस प्रकार के ठोस के लिए शीतलन वक्र सतत होता है। सतत मतलब कॉन्टिन्यूअस होता है, सतत होता है। बताओ, मजा आया आपको? ये पॉइंट समझ में आ गया? अगले पॉइंट पे चलें।
चलो अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है प्रकृति, नेचर। देखो, क्रिस्टलीय ठोस का ज्यामिति निश्चित है, क्रिस्टलीय ठोस का गलनांक क्वथनांक अभिलाक्षणिक और निश्चित है, क्रिस्टलीय ठोस शानदार वाला काम करते हैं, इसलिए इन्हें वास्तविक ठोस कहा जाता है। तो इन ठोस को इन्हें, इन्हें वास्तविक ठोस कहा जाता है। इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें वास्तविक ठोस कहा जाता है। तो इन्हें वास्तविक ठोस कहा जाता है। ये नाटकबाज हैं, इनका निश्चित नहीं है आकृति वगैरह कुछ भी, इनका निश्चित है ही नहीं कोई भी गुणधर्म, इनका निश्चित है ही नहीं गलनांक क्वथनांक। तो तुम ठोस तो हो पर मजा नहीं आ रहा तुम्हारे साथ। तो तुम किस प्रकार के ठोस हो? इन्हें आभासी ठोस कहा जाता है। इन्हें आभासी, इन्हें आभासी ठोस कहा जाता है। तो इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें आभासी ठोस कहते हैं। तो इन्हें आभासी ठोस कहा जाता है। इन्हें आभासी ठोस कहा जाता है। तो इन्हें बोलते हैं रियल सॉलिड, इन्हें कहते हैं स्यूडो सॉलिड। मतलब इंग्लिश में आप देखेंगे ना तो इंग्लिश में इन्हें स्यूडो सॉलिड कहते हैं, स्यूडो सॉलिड, और इन्हें रियल सॉलिड कहते हैं। ऐसा है। बोलिए साहब, मजा आया नहीं आया? मजा आया नहीं आया? चलो नेक्स्ट पॉइंट अगले पेज पे करते हैं। नेक्स्ट गुण है सिक्स्थ नंबर का, विदलन। अगर आप क्रिस्टलीय ठोस को, अगर आप क्रिस्टलीय ठोस को चाकू से काटेंगे तो ये एकदम चिकनी सतह बनेगी, जैसे पनीर काटने पे बनती है। और अगर आप इस प्रकार के ठोस को काटेंगे तो ऊबड़ खाबड़ सतह प्राप्त होगी, मतलब खुरदरी सतह प्राप्त होगी। तो लिख लीजिए, धारदार हथियार से काटने पर, धारदार हथियार या धारदार चाकू, धारदार चाकू आदि से काटने पर, धारदार चाकू आदि से काटने पर चिकनी एवं समतल सतह प्राप्त होती है। काटने पर चिकनी, काटने पर चिकनी एवं समतल सतह, चिकनी एवं समतल सतह प्राप्त होती है। चिकनी एवं समतल सतह प्राप्त होती है। सही है। इधर क्या होता है, अगर आप धारदार हथियार से काटेंगे तो आपको खुरदरी सतह प्राप्त होगी। तो धारदार हथियार से काटने पर, धारदार चाकू आदि से काटने पर, इसको मैं यहीं से लिख लूँ क्या, धारदार आपको थोड़ा सा कॉपी करना पड़ेगा, मैं यहाँ से कॉपी कर सकता हूँ। तो धारदार हथियार से काटने पर चिकनी और समतल सतह प्राप्त नहीं होती काटने पर, यहाँ हमें क्या सतह प्राप्त होती है, खुरदरी सतह प्राप्त होती है। ये भी एक पॉइंट है कि इनको काटेंगे तो एकदम मक्खन, चटक मक्खन, जैसे आप इनको काटोगे ना तो मान लो जैसे आपने इसको काटा, जैसे इसको काटा तो एकदम चिकनी सतह मिलेगी आपको ऐसी, ठीक है। और वहीं आपने एग्जाम में डायग्राम बना के आना भाई, स्टेट टॉपर ऐसी तो बनोगे जब लिखना सीखोगे, ऐसी उबड़ खाबड़ उबड़ खाबड़ सतह आपको मिलेगी। तो इसको काटने पर आपको ऐसी सतह मिलती है और इसको काटने पर आपको उबड़ खाबड़ सतह मिलती है। हाँ मोहम्मद अदनान, यहाँ पर फालतू चैट्स को चेक नहीं किया जाता है। ये वो चैनल है जहाँ पे सीरियस पढ़ाई कराई जाती है। ये वो चैनल है जिस चैनल के ऊपर से टॉपर्स बनाए जाते हैं। यहाँ के बच्चे 98 99 मार्क्स लेकर के आते हैं, अपने राज्य को टॉप करते हैं। क्यों? क्योंकि पूरे साल सिंसियरली पढ़ाई करते हैं। ये वो चैनल है जो पूरे साल सिंसियरली पढ़ाई करता हुआ आपको दिखाई देगा। ये वो चैनल नहीं है जहाँ पे निब्बा निब्बी मजाक मस्ती कैसे हो अलेवा ऐसी बातें होती है। इस चैनल पे प्योर स्टडी कराई जाती है और इसलिए इस चैनल का स्टैंडर्ड इंग्लिश मीडियम के अपने आप को टॉप नॉच कहने वाले चैनल से भी ऊपर है। यही कारण है कि इस चैनल के ऊपर से पढ़ने वाले बच्चे सीधा सेलेक्ट होते हैं, सीधा अच्छा रिजल्ट लेकर के आते हैं। ठीक है, यहाँ तो आपको वो चिट चैट्स नहीं मिलेंगी, सॉरी यार है। चलो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अब हम देखते हैं एक पॉइंट दैशिकता, जो अभी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। दैशिकता।
एक काम करते हैं, दैशिकता को पहले अलग से समझते हैं, ठीक है। दैशिकता को पहले अलग से समझते हैं, दैशिकता को अलग से समझते हैं, फिर वहां पे लिखेंगे, ठीक है। दैशिकता पहले थ्योरी लिखवा दूं थोड़ी सी आपको, है ना, उसके बाद मैं आपको इसका मतलब समझाता हूं। लिखो, कुछ गुण जैसे, कुछ गुण जैसे, कुछ गुण जैसे अपवर्तनांक, विद्युत चालकता, अपवर्तनांक, कुछ गुण जैसे अपवर्तनांक, विद्युत चालकता, विद्युत चालकता, गुण, कुछ गुण जैसे अपवर्तनांक, विद्युत चालकता, तनन सामर्थ्य, तनन सामर्थ्य आदि का मान, आदि का मान मापन की दिशा में परिवर्तन कर, आदि का मान मापन की दिशा में परिवर्तन कर, मापन की दिशा में परिवर्तन कर, मापन की दिशा में परिवर्तन कर या परिवर्तन करने पर परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तित, परिवर्तन करने पर परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तन करने पर परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। इस गुण को विषम दैशिकता कहते हैं। इस गुण को, इस गुण को विषम दैशिकता कहते हैं। इस गुण को विषम दैशिकता, इस गुण को विषम दैशिकता कहते हैं। तथा ठोस को विषम दैशिक ठोस कहा जाता है। ठोस को विषम दैशिक ठोस, ठोस को विषम दैशिक, ठोस को विषम दैशिक ठोस कहा जाता है। ठोस को विषम दैशिक ठोस कहा जाता है। क्योंकि इनमें कणों का, क्योंकि इनमें कणों, अभी समझा दूंगा मैं, लिख लो पहले। क्योंकि इनमें कणों का, क्योंकि इनमें कणों का एक निश्चित क्रम होता है, क्योंकि इनमें कणों का एक निश्चित क्रम होता है, है ना, क्योंकि इनमें कणों का क्या होता है, एक निश्चित क्रम होता है। ठीक है बेटा। अब कण में क्या-क्या हो सकते हैं? कण में परमाणु हो सकते हैं। कण में क्या-क्या हो सकते हैं? कण में परमाणु हो सकते हैं, अणु हो सकते हैं, आयन हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है कण में। इन तीनों में से कण में कुछ भी हो सकता है। परमाणु हो सकते हैं, अणु हो सकते हैं, आयन हो सकते हैं। समझें इसका मतलब क्या है? समझें इसका मतलब क्या है? चलो बेटा, कुछ गुण ऐसे होते हैं, समझना इस बात को, कुछ गुण ऐसे होते हैं जो इस बात पे निर्भर करते हैं, कुछ गुण ऐसे होते हैं जो इस बात पे निर्भर करते हैं कि आपने, कुछ गुण ऐसे होते हैं जो इस बात पे निर्भर करते हैं कि आपने किस डायरेक्शन से मेजर किया है। जैसे अपवर्तनांक, विद्युत चालकता, तनन सामर्थ्य, अगर अपन अलग-अलग डायरेक्शन से इनको मेजर करें तो गुणधर्म अलग-अलग आ जाते हैं, और जब अलग-अलग डायरेक्शन से चेक करने पे गुणधर्म अलग-अलग आ जाए तो इसे कहा जाता है विषम दैशिक। सर इसका मतलब क्या है, मैं अभी समझाता हूं। आपको पता है क्रिस्टलीय ठोस में एक निश्चित क्रम होता है। अब क्रिस्टलीय ठोस में निश्चित क्रम है तो निश्चित क्रम क्या है? पहले ठोस, फिर गोल, फिर वापस ठोस, फिर गोल आएगा, फिर वापस ठोस आएगा। ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसी स्थिति होती है। अब क्या होगा, वापस ऐसा, सॉरी, फिर ये आएगा, फिर वापस से ये आएगा, ऐसा होगा, फिर फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर क्या होगा, फिर ये पूरा वापस रिपीट होगा, सही है, फिर ये पूरा वापस रिपीट होगा, ऐसा होगा। ये एक निश्चित क्रम है। हर खाली के चारों तरफ भरे हुए गोले, हर भरे के गोले के चारों तरफ खाली है। ये आपका क्रिस्टलीय ठोस का स्ट्रक्चर मैंने बनाया, एक निश्चित क्रम, ये आपका क्रिस्टलीय ठोस है, निश्चित क्रम, ये आपका क्रिस्टलीय ठोस है।
अब आप एक काम करो, अलग अलग डायरेक्शन में चेक करो। आप इस डायरेक्शन में सबसे पहले जाकर के चेक करके आओ, इस डायरेक्शन में। जब आप इस डायरेक्शन में चेक करते हो तो चेक करके मुझे बताओ आपको क्या दिख रहा है। जब आप इस डायरेक्शन में चेक करोगे, आपने अपनी छोटी सी आंख ली और आपने इस डायरेक्शन में चेक किया, आपको लग रहा है गोला ठोस गोला ठोस ऐसा है। आप इसी चीज को, आप इसी चीज को जब इस डायरेक्शन से चेक करते हैं, आप देखो, आप जब इसी चीज को इस डायरेक्शन से चेक करोगे, आप इसी चीज को इस डायरेक्शन से चेक करोगे तो क्या पाओगे? इस डायरेक्शन से चेक करने पर आप ये पाते हो, सारे गोले एक तरफ, सारे ठोस एक तरफ। तो जब निश्चित क्रम है और निश्चित क्रम में आपने अलग-अलग दिशाओं में देखा तो आपको अलग-अलग दिखाई दे रहा है। मतलब अलग-अलग दिशाओं में गुणधर्म अलग-अलग होंगे, विषम अलग-अलग, दैशिकता देखना, तो अलग-अलग दिशाओं में देखने पर गुणधर्म अलग-अलग हैं, तो इसको कहते हैं विषम दैशिक। और अलग-अलग दिशाओं में देखने पर गुणधर्म एक जैसे हों तो उसे कहा जाता है समदैशिक। और समदैशिक भी लिखवा देता हूं। तथा अलग-अलग दिशाओं में यदि गुण समान हो, यदि गुण समान हो, अलग-अलग दिशाओं में यदि गुण समान हो, अलग-अलग दिशाओं में यदि गुण समान हो, गुण समान हो तो इसे समदैशिकता कहा जाता है। अलग-अलग गुणधर्म हो तो विषमदैशिक और एक समान गुणधर्म हो तो इसे समदैशिकता कहा जाता है। तथा ठोस को, ठोस को समदैशिक ठोस कहते हैं। तथा ठोस को समदैशिक ठोस को समदैशिक ठोस कहते हैं तथा ठोस को समदैशिक ठोस कहते हैं। मजा आया नहीं आया? मतलब नमक या NaCl का स्ट्रक्चर है, तो NaCl क्या प्रदर्शित करेगा? विषमदैशिकता। और समदैशिक का एग्जांपल दो सर, समदैशिक में समझाओ सर, समदैशिक को समझाओ सर कि अलग अलग दिशाओं में एक जैसा कैसे आ रहा है। इसमें तो आपने समझा दिया कि इस दिशा में dot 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 dot, इस दिशा में एक तरफ पूरा डॉट, एक तरफ पूरा ठोस, आ गया सर समझ में, अलग अलग है सर। उसमें तो समझाओ हमें, उसमें तो समझाओ हमें, विषम दैशिक में तो समझा दिया आपने, समदैशिक समझाओ। तो समदैशिक में याद करो, मैंने बताया था ना अंट शंट कहीं भी कुछ भी होता है, तो अंट शंट कहीं भी कुछ भी है, मैं आपको बताता हूँ, अंट शंट कहीं भी कुछ भी है, अंट शंट कहीं भी कुछ भी है भाई, भाई हेलो, अंट शंट कहीं भी कुछ भी है, अंट शंट कहीं भी कुछ भी है, अंट शंट कहीं भी कुछ भी, रैंडम चल रहा है, बिल्कुल रैंडम, जहां मर्जी वहां, जहां मर्जी वहां, जहां मर्जी वहां, कोई फर्क नहीं पड़ता, जहां मर्जी वहां, जहां मर्जी वहां, कोई फर्क नहीं पड़ता, जहां मर्जी वहां, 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 जहां मन है वहां पे रख दो, कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, जहां मन कर रहा है तुम्हारे भसड़ मचाओ बढ़िया से, कोई दिक्कत नहीं है, जहां तुम्हारा मन कर रहा है वहां पे तुम रख दो, जहां तुम्हारा मन कर रहा है वहां पे तुम रख दो, जहां तुम्हारा मन कर रहा है वहां पे तुम रख दो, जहां तुम्हारा मन कर रहा है वहां भी तुम रख दो, जहां तुम्हारा मन कर रहा है वहां रख दो, जहां मन कर रहा है वहां रख दो। भाई साहब इतना रैंडम है कि जहां तुम्हारा मन है वहां रख आओ, जहां तुम्हारा मन है वहां रख दो। अब इसमें तुम इधर से देखोगे तो भी भसड़ी है, हर जगह गंदगी मची हुई है। इधर से देखो चाहे इधर से देख लो, दोनों तरफ देखने पर तुम्हें यही फील होगा कि एक तरह की गंदगी है। इधर भी यादृच्छिक है कोई भी कहीं भी, इधर भी यादृच्छिक है कोई भी कहीं भी, दोनों तरफ सेम है। तो वन एंड टू यहां पर क्या है, सेम है। जैसे अगर तुम सुबह प्रेयर होती है स्कूल के अंदर, उसमें एक नियम होता है, सिक्स क्लास का बच्चा यहाँ खड़ा होगा, सेवेंथ का यहाँ होगा, एट्थ का यहाँ होगा, नाइन्थ का यहाँ होगा, टेंथ का यहाँ होगा। तो अगर तुम प्रेयर में ऐसे खड़े होते हो तो तुम्हें नाइन्थ के बच्चे दिखाई देंगे, तुम इधर खड़े होगे तुम्हें एट्थ के बच्चे दिखाई देंगे, इधर खड़े होगे टेंथ के बच्चे दिखाई देंगे। जहां निश्चित क्रम होता है वहां अलग-अलग दिशा में देखने पर अलग-अलग दिखता है। और अगर तुम लंच के समय चले गए अपने स्कूल के प्लेग्राउंड में, कोई भी कहीं भी बैठ के खाना खा रहा है, इधर से देख रहा हूं तो भी अनशन बच्चे कोई भी कैसे भी होके खाना खा रहे हैं किसी भी क्लास के, यहां देख रहा हूं यहां भी किसी भी क्लास के बच्चे खाना खा रहे हैं, ऐसे देख रहा हूं किसी भी क्लास के बच्चे खाना खा रहे हैं, ऐसे देख रहा हूं किसी भी क्लास के बच्चे खाना खा रहे हैं। तो जब एक निश्चित क्रम होता है तो अलग-अलग दिशाओं में देखने पर अलग-अलग दिखता है, जैसे सुबह की प्रेयर। और जब निश्चित क्रम नहीं होता तो कहीं भी देखो आपको हर जगह भसड़ी दिखती है, मतलब हर जगह एक जैसी गंदगी दिखती है, एक जैसी यादृच्छिकता दिखती है, एक जैसे अनिश्चितता दिखती है। सही है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको दैशिकता एकदम शानदार वाला समझ में आ गया होगा। अब इधर पॉइंट पे आ जाते हैं।
तो दैशिकता वाले पॉइंट में क्या लिखूंगा मैं, दैशिकता वाले पॉइंट में क्या लिखूंगा बोलो, तुम बोलोगे वही लिख दूंगा मैं। ये ठोस, लैंग्वेज मैंने आपको वहां लिखवा दी अच्छे से, यहां बस आपको लिखना है कि ये ठोस विषम दैशिक होते हैं, विषम दैशिक होते हैं, और ये ठोस समदैशिक होते हैं। फिर आप जो मैंने विषम दैशिकता और समदैशिकता का लिखवाया है ना, उस लैंग्वेज को लिख के आ जाओगे इसके साथ में, ठीक है। ये ठोस समदैशिक होते हैं। फिर जो डायग्राम मैंने वहां पे बनवाया वो डायग्राम आप यहाँ बना दोगे, अभी बनवाया ना आपको, दोनों की डेफिनेशन और डायग्राम आप यहाँ पे बना दोगे। बना लोगे डायग्राम? बन जाएगा डायग्राम? अरे बना लोगे ना? डायग्राम कैसा है ये वाला डायग्राम बना लोगे? जो अभी डायग्राम बनवाया वो डायग्राम यहाँ बनाना है आपको। मैं शॉर्ट में बना रहा हूँ, बाकी आपको जो मैंने अभी लिखवाया है वो पूरा लिखना भी है और डायग्राम अच्छे से बनाना भी है। मैं शॉर्ट में बना रहा हूँ। ये वाला डायग्राम बनाना भी है और लिखना भी है, ठीक है। और यहाँ क्या होगा, या कोई भी कहीं भी है ना, यहाँ यादृच्छिकता है, यहाँ से देखो तो भी वही है, यहाँ से देखो तो भी वही है। तो यहाँ तो देखने में लग रहा है सब कुछ सेम है, यहाँ फर्स्ट और सेकंड दोनों तरफ से देखो सेम सेम लग रहा है, बाकी लैंग्वेज आप लिख ही दोगे, ठीक है। चलो अब लास्ट जो डिफरेंस है वो अपन करते हैं, उदाहरण कर देते हैं, उदाहरण दे लेते हैं खूब सारे, है ना। तो इसके उदाहरण हो गए N A C L, K C L, N A C L, K C L, K two S O four, हीरा, डायमंड है ना, हीरा, डायमंड, शानदार वाला, आ, बर्फ, आइस, इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा। आ रहा मजा? लोहा, सोना, प्लेटिनम एक्सेट्रा। और इसका एग्जाम्पल हो जाएगा रबर, प्लास्टिक, कांच, रबड़, प्लास्टिक, कांच, है ना, रबड़, प्लास्टिक, कांच। कृष्णकांत बात बताइए, कमेंट नहीं, बात बताइए, क्या पूछना चाह रहे हैं वो बताइए। पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ये भी इसका एग्जांपल है, है ना, PVC, polyvinyl chloride etcetera. Done. तो इस प्रकार से एग्जाम में अगर आता है तो आप ऐसे अंतर लिख करके आएंगे इन सब के बीच में। एग्जाम में अगर आएगा तो इस प्रकार से आपको इनके बीच में अंतर लिख करके आना पड़ेगा। अब कल की क्लास में हम टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे कि इस टॉपिक से क्वेश्चन कैसे आते हैं और अपन आगे के टॉपिक को बढ़ाएंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तो जैसा मैंने कहा था कि आपको हर एक चीज़ की लैंग्वेज प्रॉपर तरीके से लिखवाई जाएगी। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं आपको ना केवल समझाऊंगा, आपका मार्गदर्शन करूंगा, आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ाऊंगा, वरन मैं आपको सारे नोट्स भी बहुत शानदार तरीके से लिखवाने वाला हूं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जो बच्चे asl से पढ़ते हैं वो बच्चे बहुत ही शानदार तरीके से अपनी पढ़ाई करते हैं और उनको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। तो आज की क्लास को यहीं पे रखते हैं। आज मैं आपके लिए खुद लिख रहा हूँ। थैंक यू सो मच इस क्लास को इतनी रात तक अटेंड करने के लिए। तुम मुझे अपना एक साल दे दो, मैं तुम्हारे हाथ में स्टेट टॉपर का रिजल्ट रख सकता हूँ। और ये मैं केवल बातें नहीं कर रहा हूँ, ये मेरे पास सबूत है जो हमसे पढ़े हुए बच्चे हैं उनका रिजल्ट। asl पे asl, asl के टीचर्स कुछ नहीं बोलते, वो बस पढ़ाते हैं, बाद में एएसलियंस का रिजल्ट बोलता है। आपको पता होना चाहिए कि आपकी अधिकतर कक्षाएं application पे होंगी, आपका बोर्ड वाइज सारी क्लासेस application के ऊपर होंगी। यूट्यूब पे बस आपकी थ्योरी क्लास होती है, बाकी जो पूरा कंटेंट हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का है वो आपको ऐप पे मिलता है। और अभी रीस्टार्ट करने, जैसे कल इस टॉपिक से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हैं एग्जाम में कैसे आते हैं वो कल आपको application में मिलेगा। तो जल्दी से आप application को इंस्टॉल करें, Batch को ज्वाइन करें। ये तीन नंबर हैं, इनके ऊपर call कीजिए और इन तीन नंबर पे call करके अपने Batch को फटाफट से ज्वाइन कीजिए। अगर आप JEE NEET में इंटरेस्टेड हैं तो ashish singh lectures का JEE NEET का चैनल आज ही चेक कीजिए। अपने छोटे भाई बहनों को नाइन टेंथ का चैनल के बारे में बताइए और ये तीन नंबर अपने फ़ोन में सेव करके एक बार बात जरूर कीजिए और अपने Batch को ज्वाइन कीजिए। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, ऐसे ही मेहनत करते रहो। जय हिंद। कमेंट जरूर करना ये क्लास कैसी लगी, और अब तो मज़ा आ रहा है ना, प्रॉपर थ्योरी सब कुछ। प्लीज़ कमेंट करना आज कि आज की क्लास कैसी लगी, मैं सारे कमेंट्स पढ़ूंगा। Bye bye.